Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं Pratibha Kanpur kitchen and blog में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ सफ़ेद मटर की चाट, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे मैं पूरा हंड्रेड परसेंट ऑयल फ्री बनाऊँगी। तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करूँगी, बट फिर भी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस मटर चाट की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बट इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मटर की चाट बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम सफ़ेद मटर ली हुई थी। इसे हमने पानी से एक दो बार अच्छे से धुल दिया हुआ था और रात भर के लिए इसे पानी में भिगो के रख दिया था। तो मटर हमारी रात भर में बहुत अच्छे से फूल गई है। मटर को फूलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए इसे ओवरनाइट के लिए ये सात से आठ घंटे के लिए छोड़ दें, तभी मटर अच्छे से फूल जाती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मटर हमारी अच्छे से फूल गई है। अब हमने इसे पानी से निकाल लिया हुआ है। अब हम इसे बॉयल करेंगे। तो इसे हम एक कुकर में उबालेंगे, जिसके लिए मैंने इसे कुकर में डाल दिया हुआ है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस ध्यान रहे कि मटर के ऊपर पानी होना चाहिए और इसका पानी हमें फेंकना नहीं है। हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और गैस में इसे रख देंगे और तीन से चार सीटी आने तक बॉयल करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे तीन सीटी आने तक अच्छे से बॉयल कर लिया हुआ था। अब इसका प्रेशर निकल गया है, तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, तीन सीटी में मेरा जो मटर है वो बहुत अच्छे से पक गया है। आप एक बार चेक कर लें और अगर आपको लग रहा है कि मटर अच्छे से नहीं पका है तो आप इसे दोबारा फिर से एक दो सीटी लगा सकते हैं। अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे और जो मटर है उसे हम इस बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया हुआ है और हल्का सा इसमें लिक्विड भी रखा हुआ है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें काला नमक डालेंगे, आधा चम्मच आमचूर पाउडर और वन फोर टी स्पून जितना मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाला हुआ है। कटा हुआ प्याज डाल देंगे, दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च और एक बड़े साइज़ का टमाटर था जिसे मैंने चॉप कर लिया हुआ था उसे भी डाल देंगे। साथ में हमने इसमें धनिया डाला हुआ है अब अब हम इसमें चटनी डाल देंगे। तो मैंने इसमें इमली की मीठी चटनी डाली हुई है, खट्टी मीठी चटनी, हरी चटनी डाल देंगे। तो चटनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सभी चीज़ें हम डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी चीज़ें डाल के अच्छे से मिक्स कर दी हैं। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने एक सर्विंग प्लेट ली हुई है और ये मटर चाट हम इसमें डालेंगे। ऊपर से हम इसे थोड़ा सा प्याज डालेंगे, कटा हुआ हरा मिर्च डाल देंगे, हरी चटनी डालेंगे। चटनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इमली की चटनी और हरी चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पे मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आपको मिल जाएगी। तो ये हमारी बहुत ही चटपटी, बिना तेल की बहुत ही स्वादिष्ट मटर की चाट बन के तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की ये चाट की सिंपल सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक की बटन को ज़रूर हिट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर से मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।